Hello friends, welcome to my channel woman in wonderland. आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। तुमचं सगळ्यांचं स्वागत आहे माझ्या चॅनलमध्ये। आज मी तुम्हाला मुळ्याचे पराठे दाखवणार आहे। इसको हिंदी में बोलते हैं Mooli k Parathe. तो ये मेरे तरीके से मैं बनाने वाली हूँ, तो सभी देखते रहिए मैं कैसे बनाने वाली हूँ। सभी अपने अपने तरीके से बनाते हैं पराठे, लेकिन मैंने यहाँ पे बेलन का यूज़ नहीं किया है। तो आप देखिए, पराठे छोटे बच्चों और बड़ों को भी बहुत पसंद आते हैं। पराठे कौन से भी बनाओ आप, सभी खाते हैं। तो चलिए देखते हैं इसके लिए क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स लिए हैं मैंने। तो यहाँ पे मैंने दो मूली ली थी और उसको कद्दूकस कर लिया था और धो, धो लिया है पानी से। मूली धोने के बाद उसका जो पानी रहता है वो सब मैंने निकाल दिया है और ऐसे मैंने मूली अलग कर लिए। तो देखो इस तरीके से यहाँ पे मैंने भाजनी का आटा लिया है जो मैंने घर पे बनाया था। यहाँ पे मैंने लिया है गेहूं का आटा, आप थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हो आपके क्वांटिटी के हिसाब से। तो यहाँ पे गेहूं का आटा लिया है मैंने। उसके बाद यहाँ पे है चने का आटा, इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है और जो मैंने भाजनी का आटा लिया है उससे भी बहुत टेस्ट अच्छा आता है और ये बाइंडिंग के लिए अच्छा है। उसके बाद यहाँ पे मैंने टमाटर कट कर लिए थे। उसके बाद एक बड़ा ऑनियन कट कर लिया है और उसके बाद मैंने लिया है मिर्च, लहसुन की कलियाँ और उसका पेस्ट बना लिया था, उसमें थोड़ा धनिया भी डाला था। तो ये सब इंग्रेडिएंट्स हमने लिए हैं। तो चलिए बनाते हैं फिर। तो यहाँ पे मैंने एक कॉटन का क्लोथ लिया है, इसके ऊपर अब मैं एक बाउल रखती हूँ। अभी इसमें मैं डाल रही हूँ मूली जो मैंने कद्दूकस कर लिया था वो यहाँ पे मैं ले रही हूँ। तो इसमें से जो भी मैंने पानी निकाला है तो आप देख सकते हो कितना ड्राई हुआ है ये मूली। अगर इसमें पानी रहता है तो वो बनाने में मुश्किल हो जाती है। उसके बाद मैंने जो हरी मिर्च, लहसुन और धनिया का जो पेस्ट बनाया था वो इसमें डाला है। आप अपने हिसाब से डालो, आपको कितना तीखा चाहिए। उसके बाद ये यहाँ पे मैं डाल रही हूँ ऑनियन। अगर आपको पसंद नहीं है तो आप वो स्किप कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे टमाटर डाला है मैंने। ये है चने का आटा। उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ गेहूं का आटा। आप गेहूं का आटा कम ज़्यादा कर सकते हो अपने हिसाब से। ये है भाजनी का आटा जो मैंने घर पे बनाया था। भाजनी का आटा मीन्स यहाँ पे चना, बाजरी वो जो सब रहते वो उसको भून के मैंने घर पे बनाया था। मैं डाल रही हूँ अजवाइन जो पाचन के लिए अच्छा रहता है।
नमक डाल रही हूँ थोड़ा सा, स्वादानुसार नमक डालना है। अभी मैं इसमें डाल रही हूँ जो भी हमारा फ्रेश दही रहता है, अगर आपके घर में होगा वो भी डाल सकते हो, या फिर आप अमूल का डालते होंगे, कौन से भी ब्रांड का आप इसमें डाल सकते हो, लेकिन फ्रेश होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने थोड़ी सी हल्दी डाली है। उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा ही डाला है मैंने क्योंकि हमने हरी मिर्च भी डाली थी। उसके बाद यहाँ पे धनिया पाउडर डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा। उसके बाद यहाँ पे मैंने थोड़े से तिल और जो बड़ी शोप रहता है वो डाला है मैंने, तो उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है पराठों को। तो अभी ये मिक्स कर रही हूँ मैं, इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। और अगर ये ज़्यादा ड्राई लग रहा है तो इसमें हम पानी भी डालने वाले हैं। तो इसकी कंसिस्टेंसी आप देखोगे मैं कैसे इसको मिक्स करने वाली हूँ। तो अभी ये अच्छी तरीके से मिक्स नहीं हुआ है, अभी इसके लिए मुझे थोड़ा सा पानी कम लग रहा था इसलिए मैं यहाँ पे पानी डालने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया और इसको फिर से मिक्स कर देती हूँ। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे कैसे मिक्स कर लिया है। तो ऐसे उसका आटा जो है सब जितने भी हमने इंग्रेडिएंट्स डाले थे सब मिक्स हो गए और अच्छी तरीके से मैंने इसको मिक्स कर लिया है। तो देख सकते हैं आप इसकी कंसिस्टेंसी तो ऐसी होनी चाहिए। अभी ये मैं बनाने वाली हूँ, लेकिन इसके लिए बेलन का यूज़ नहीं बोला था मैंने। तो आप देखिए आगे की प्रोसीजर अभी मैं कैसे करने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने एक कॉटन का क्लोथ लिया था, आप कौन सा भी ले सकते हो। आप जो हैंकी यूज़ नहीं करते वो भी ले सकते हो, या फिर जो हम शादी में ऊपर ना जो बोलते वो भी ले सकते हो आप। उसको मैंने थोड़ा सा गीला कर लिया है ताकि वो अच्छे तरीके से हमारे पराठे जो तवे पे अच्छे तरीके से निकल जाए। तो कभी भी आप अगर ये पराठे बनाओगे तो इसको पहले गीला करना है पानी से। अगर आपने ये प्रोसीजर नहीं देखी है तो प्लीज़ देख लेना और घर पे एक बार ट्राई कर लेना, बहुत अच्छे लगते हैं इस तरीके से भी पराठे। मैं हमेशा बनाती रहती हूँ। अब मैं वो जो आटा भिगोया था mooli k Parathe का वो ले रही हूँ। आपको कितना बड़ा चाहिए Paratha और कितना छोटा उसके हिसाब से आप वो लेना है। थोड़ा सा मैंने थोड़ा सा ही लिया है क्योंकि मैं छोटे-छोटे पराठे बनाने वाली हूँ। उसके बाद थोड़ा सा हाथ को पानी लगा के ऐसे फैला रही हूँ ताकि Paratha बनाने में आसानी हो। अगर आपने इस तरीके से पराठे बनाए तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपने ये तरीके से बनाए हैं। अगर नहीं बनाए तो एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो थोड़ा-थोड़ा पानी हाथ को लगा के ऐसे करना है क्योंकि हाथ को वो ज़्यादा चिपके ना और आसानी से हम ये पराठे बना सकते हैं। तो देखो आपको जितना पतला चाहिए जितना जाड़ा चाहिए आप बना सकते हो, लेकिन मैंने थोड़ा सा मीडियम रखा था।
अभी ये मैंने Paratha बना लिया है और यहाँ पे मैंने तवा गरम करने के लिए रखा है। ये तवा जो है लोहे का है, उसके ऊपर मैं थोड़ा सा ऑयल डालती हूँ और जो मैंने ऑनियन लिया था उससे मैं ऐसे फैला रही हूँ ताकि ये जो हम Paratha डालेंगे तो वो तवे के ऊपर अच्छी तरीके से निकल जाएगा। अभी यहाँ पे मैंने तवे को पूरी तरीके से ऑयल से ग्रीस कर लिया है, तो आप देख सकते हो। तो ये बहुत अच्छी और इजी ट्रिक है। हम जब भी डोसा वगैरह बनाते हैं ऐसे ही करते हैं। ये जो छोटी छोटी tricks है हमारे खाना बनाने के लिए बहुत ही हेल्पफुल रहती है, तो ये tricks बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी यहाँ पे तवा भी गर्म हो चुका है। अभी देखो मैं ये कैसे यहाँ पे डाल रही हूँ। दोनों कॉर्नर ऐसे पकड़ के उसके ऊपर ऐसे रख देना है और हल्के हाथों से ऐसे निकाल लेना है। तो इजीली निकल जाता है क्योंकि ये इसको मैंने पानी लगाया था। ये अच्छी तरीके से पकने के लिए इसके ऊपर एक प्लेट रखनी है, मैंने ये रखा था। उसके बाद एक साइड से पक चुका है, अभी देख सकते हो आप। यहाँ पे देख सकते हो मैंने जो ऑयल लगाया था और इतने आसानी से ये Paratha निकल चुका है। इसको पकने के लिए आप जो आपके पास पाव भाजी का स्मैशर जो रहता है उससे भी आप इसको प्रेस कर सकते हो, या फिर आपके पास जो भी अवेलेबल है रोटी सेकने का उसका यूज़ कर सकते हो यहाँ पे। तो ये दोनों साइड से सेकने के बाद इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा ऑयल। आप यहाँ पे ऑयल अपने हिसाब से ले सकते हो, आपको कितना ज़्यादा चाहिए कितना कम, लेकिन पराठे बनाते हैं तो ऑयल थोड़ा ज़्यादा ही लगता है। यहाँ पे आप ऑयल की जगह घी और बटर भी ले सकते हो, आपको जो पसंद है वो ले सकते हो। तो देखिए मैंने यहाँ पे बेलन का यूज़ नहीं किया था, आपको मैंने बताया था। तो ये ट्रिक है मेरी और इस तरीके से भी बनाती हूँ और बेलन से भी बनाती हूँ, लेकिन बेलन से आपने देखे थे पराठे, अगर ये तरीका नहीं देखा था इसलिए मैंने आपसे ये Recipe शेयर की थी। तो इसी तरीके से मैं बाकी सब पराठे बना लेती हूँ। तो देखिए कितना अच्छा दिख रहा है Paratha हमारा, और लोहे के तवे के ऊपर बनाया इसलिए ये बहुत ही क्रिस्पी लग रहा है। अगर आप इस तरीके से पराठे बनाते हैं तो जल्दी जल्दी मत करना, थोड़ा सा गैस स्लो करके मीडियम रख के ऐसे पराठे दोनों साइड से ब्राउनिश करने हैं। अगर आप जल्दी जल्दी करोगे तो वो बीच में कच्चा रह जाएगा। तो दोनों साइड से ऐसे बना लेती हूँ और देखो कितना अच्छा दिख रहा है। और लोहे के तवे के ऊपर तो बहुत अच्छे बनते हैं। मैं लोहे के तवे का ही यूज़ ज़्यादा करती हूँ क्योंकि लोहे का तवा बहुत ही अच्छा रहता है और उसके ऊपर हम जो भी बनाते हैं हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छा रहता है और उससे हमें लोह जो रहता है वो भी मिल जाता है, इसलिए मैं ये ज़्यादा यूज़ करती हूँ। तो देखो मैंने इस तरीके से बनाए हैं पराठे। अभी ये हमारा Paratha रेडी हो चुका है। तो आपको कैसे लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक और अच्छी सी कमेंट कर देना। चैनल के लिए न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye friends.